Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 16 जनवरी तक के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो आप करंट अफेयर्स फंडा का जो वन ईयर मेंबरशिप प्लान है उसे बाय कर सकते हैं। आपको बता दें, हम इसमें आपको पूरे साल तक हमारे जितना भी PDF मटेरियल है वो प्रोवाइड कराते हैं, उसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हैं और इसे आप ऐप पर भी पढ़ सकते हैं और यदि आपके पास लैपटॉप या सिस्टम है तो आप वेब लॉगिन करके भी पढ़ सकते हैं। कोई भी अगर आपका डाउट है हमारे इस कोर्स से संबंधित तो कमेंट बॉक्स में हमें लिखेगा। और साथ ही मैं आपको बता दूं, ये जो हमारा PDF मटेरियल है ये आपका कोई भी एग्जाम हो, बैंक का हो, एसएससी का हो, रेलवे या स्टेट पीसीएस, सबके लिए यूज़फुल रहता है। तो आप इसको बाय कर सकते हैं, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में दिया गया है। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। सबसे पहले आज का क्वेश्चन देख लेते हैं। In which year did India start the decennially conducted census? Bharat में दस वार्षिक रूप से आयोजित जनगणना किस वर्ष शुरू हुई थी? ऑप्शंस आपके सामने हैं 1951, 1881, 1901 या 1872। देखिए, सेंसस से संबंधित क्वेश्चन आपके किसी भी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, तो जहां भी आपके सामने सेंसस से संबंधित क्वेश्चन आए उसे आप ज़रूर कर लिया कीजिए। ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो जल्दी से आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में कर दीजिए, फिर आगे बढ़ेंगे। और इसी तरह के क्वेश्चंस के लिए आप करंट अफेयर्स फंडा को टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर लीजिए। इसी नाम से हमारा चैनल है करंट अफेयर्स फंडा, वहाँ पर भी हम डेली क्विज डालते रहते हैं, PDF आपके लिए शेयर करते रहते हैं। कोई भी नोटिफिकेशन आता है वो भी आपके साथ वहीं पर हम शेयर करते हैं। Who won Miss Universe 2022 title? Miss Universe 2022 का खिताब किसने जीता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन बी है आर बोनी कैप्रियल। तो जानिएगा, आर बोनी कैप्रियल ये यूएसए से हैं और मिस यूनिवर्स 2022 का टाइटल उन्होंने जीत लिया है। अच्छा, आपको सबसे महत्वपूर्ण ये जानना चाहिए, जो ये मिस यूनिवर्स 2022 हुआ है ये सेवेंटी फर्स्ट एडिशन रहा है इस कंपटीशन का। मिस यूनिवर्स का सेवेंटी फर्स्ट एडिशन रहा है, यूएसए में ही हुआ है। और जो मिस यूनिवर्स 2021 रही भारत की हरनाज संधू, उन्होंने इन्हें आर बोनी गैब्रियल को ये ताज पहनाया है। आपको जानना चाहिए फर्स्ट रनअप की अगर हम बात करें तो वेनेजुएला की अमांडा टुजामिल ये फर्स्ट रनअप रही और डोमिनिकन रिपब्लिक की एंड्रीना मार्टिनेज ये सेकंड रनर अप रही है। भारत की ओर से दिविता राय ये टॉप 16 में ही जगह बना पाई।
Eighth Vande Bharat Express connects which stations? आठवीं वंदे भारत एक्सप्रेस किन स्टेशनों को जोड़ती है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है सिकंदराबाद एंड विशाखापट्टनम। जानिएगा प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन जो कि सिकंदराबाद और विशाखापट्टनम को कनेक्ट करती है, इसे हाल ही में हरी झंडी दिखाई है। आपको बता दें ये इंडियन रेलवेज के द्वारा इंट्रोड्यूस की गई एट्थ वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन है और फर्स्ट वन है जो कि दो तेलुगु स्पीकिंग स्टेट्स यानी कि तेलंगाना और आंध्र प्रदेश को कनेक्ट करता है और 700 किलोमीटर की डिस्टेंस ये कवर करती है वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन। आपको बता दें विशाखापट्टनम में, राजामुंद्री में और विजयवाड़ा में इसके स्टेशन होंगे आंध्र प्रदेश में। और अगर हम तेलंगाना में बात करें तो खम्मम, वरंगल और सिकंद सिकंदराबाद में इसके स्टेशन होंगे। आपको जानना चाहिए वंदे भारत 2.0 ये इम्प्रूव्ड फीचर्स और मोर एडवांसमेंट्स के साथ लॉन्च की गई है और केवल 52 सेकंड्स में 100 किलोमीटर्स पर आवर की स्पीड ये पकड़ सकती है और मैक्सिमम स्पीड इसकी 180 किलोमीटर्स पर आवर है। आपको बता दें इसमें indigenously developed train collision avoidance system भी यानी कि कवच सिस्टम भी शामिल है। CII bio energy summit held in which city? CII जैव ऊर्जा शिखर सम्मेलन किस शहर में आयोजित किया गया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही answer option C New Delhi. तो जानिएगा बायो एनर्जी समिट ये न्यू दिल्ली में हुआ है और जो union minister for petroleum and natural gas हैं हरदीप सिंह पुरी, इन्होंने इसे एड्रेस किया है। तो ये जो बायो एनर्जी समिट हुआ ये confederation of Indian energy Indian industry यानी कि CII इसका इवेंट होता है। और कौन सा एडिशन रहा इस बार? इलेवेंथ एडिशन रहा है। इसका थीम भी महत्वपूर्ण है, energy transition solution for a sustainable tomorrow. अच्छा, इसी दौरान जो हरदीप सिंह पुरी हैं इन्होंने कुछ बातें याद दिलाई और फिर से हम रिवाइज कर लेते हैं क्या क्या इन्होंने बोला अपने संबोधन में। इन्होंने बताया कि 2013-14 में 1.53% पेट्रोल में एथेनॉल ब्लेंडिंग की मात्रा थी और ये जुलाई 2022 तक 10.17% हो गई है। और ये भी कहा है कि 2025 तक हम 20% एथेनॉल ब्लेंडिंग का जो हमारा टारगेट है उसे अचीव करेंगे। साथ ही उन्होंने ये बताया कि इंडियन गवर्नमेंट ने ग्रीन हाइड्रोजन पॉलिसी को भी इनेक्ट किया है जिसका टारगेट है फाइव मिलियन टन्स हाइड्रोजन प्रोड्यूस करना 2030 तक। When is the armed forces veterans day celebrated? सशस्त्र सेना पूर्व सैनिक दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी जनवरी 14।
तो जानेगा seventh armed forces veterans day ये चौदह जनवरी को सेलिब्रेट किया जा रहा है। और क्यों किया जा रहा है? क्योंकि चौदह जनवरी उन्नीस सौ तिरपन को जो हमारे first Indian commander in chief of Indian army रहे फील्ड मार्शल के एम करियप्पा, ये रिटायर हो गए थे सर्विस से इसी दिन। आपको जानना चाहिए जो सेलिब्रेशंस हैं ये नाइन लोकेशंस में हुई पूरे इंडिया में, लेकिन जो मेन फंक्शन हुआ वो देहरादून में हुआ है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह द्वारा इसकी अध्यक्षता की गई मेन फंक्शन की देहरादून में। अच्छा, इसी दौरान रक्षा मंत्री ने soul of steel alpine challenge भी लॉन्च किया है। ये जो चैलेंज है इसका मकसद है जो बॉर्डर एरियाज हैं वहाँ पर टूरिज्म को प्रमोट करना। तो इसकी शुरुआत उत्तराखंड से हो रही है। आपको जानना चाहिए वेटरन्स डे है, ये हम साल दो हज़ार सत्रह से ही मनाते आ रहे हैं। Under which project India will provide essential medical supplies to developing nations? Bharat किस परियोजना के तहत विकासशील देशों को आवश्यक चिकित्सा आपूर्ति प्रदान करेगा? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन डी है आरोग्य मैत्री। तो आपको जानना चाहिए प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने आरोग्य मैत्री प्रोजेक्ट को अनाउंस किया है। इसके तहत भारत कोई भी डेवलपिंग कंट्री है जहां पर नेचुरल डिजास्टर्स या फिर ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस हुआ है, उन्हें एसेंशियल मेडिकल सप्लाईज प्रोवाइड करेगा। आप सभी जानते हैं वैक्सीन मैत्री एक इनिशिएटिव हमारी ओर से चलाया गया था कोविड पेंडेमिक के टाइम पर, जहां पर हमने सौ देशों से ज़्यादा में जो है made in India vaccine provide कराई थी। Sanjeev Chadha is the CEO of which bank? His tenure has been extended till June thirty. Sanjeev Chadha किस बैंक के सीईओ हैं? उनका कार्यकाल तीस जून तक बढ़ा दिया गया है। सही answer option B, Bank of Baroda. तो जाने का appointments committee of the cabinet, इन्होंने अपनी मंजूरी दे दी है कि बैंक ऑफ बड़ौदा के जो इनक्यूबमेंट चीफ एग्जीक्यूटिव हैं संजीव चड्ढा, इनका जो कार्यकाल है उसको एक्सटेंड किया जा रहा है तीस जून तक, तो इस पर मंजूरी दे दी गई है। इसी के साथ आपको जानना चाहिए जो फाइनेंशियल सर्विसेज इंस्टीट्यूशंस ब्यूरो है एफ एस आई बी, इसने रिकमेंड किया है कि जो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं देवदत्ता चंद, इन्हें मैनेजिंग डायरेक्टर के पद पर एलिवेट कर दिया जाए बैंक ऑफ बड़ौदा में। साथ ही ये भी इन्होंने रिकमेंडेशन किया है कि रजनीश कर्नाटक, इनको एमडी की पोस्ट पर और सीईओ की पोस्ट पर जो है एलिवेट कर दिया जाए बैंक ऑफ इंडिया में। कर्नाटका बैंक लिमिटेड के बारे में भी आपको जानना चाहिए, इन्होंने शेखर राव को जो है executive director of the bank appoint करने का निर्णय लिया है तीन साल के लिए। Which ministry has discontinued Padho Pradesh scheme? किस मंत्रालय ने पढ़ो प्रदेश योजना को बंद कर दिया है? ऑप्शन आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन डी है ministry of minority affairs.
जानेगा मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स, इन्होंने फैसला किया है कि हम पढ़ो प्रदेश नाम की जो स्कीम है उसको डिसकंटिन्यू कर रहे हैं, उसको बंद कर रहे हैं। ये जो पढ़ो प्रदेश स्कीम है ये माइनॉरिटीज़ कम्युनिटीज़ से संबंधित है। जो भी स्टूडेंट्स हैं, जो मेरिटोरियस स्टूडेंट्स हैं माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ से संबंधित, यदि वो ओवरसीज़ स्टडीज़ करना चाहते हैं, विदेश में पढ़ना चाहते हैं, तो जो एजुकेशन लोन वो लेते हैं उस पर सरकार की ओर से कुछ इंटरेस्ट सब्सिडी दी जाती है इस स्कीम के तहत। तो सभी बैंकों को इंडियन बैंक्स एसोसिएशन द्वारा नोटिफाई करवा दिया गया है कि ये जो पढ़ो प्रदेश इंटरेस्ट सब्सिडी स्कीम है इसे डिसकंटिन्यू किया जा रहा है। आपको बता दें ये जो स्कीम है ये केनरा बैंक के थ्रू इम्प्लीमेंट की जा रही थी, यानी कि केनरा बैंक इसका नोडल बैंक था। इसी स्कीम का ऑब्जेक्टिव हम बता दें आपको ये था, वही जैसा मैंने बताया, जो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस हैं माइनॉरिटीज़ कम्युनिटीज़ में, यदि वो विदेश में पढ़ना चाहते हैं तो जो लोन उन्होंने लिया है उस पर सरकार कुछ इंटरेस्ट सब्सिडी देगी। और प्राइम मिनिस्टर्स जून 2006 15 point programme for the welfare of minorities के तहत इसे घोषित किया गया था इस स्कीम को। What is the minimum paid up capital that a new umbrella entity should have? New umbrella entity के पास न्यूनतम कितनी चुकता पूंजी होनी चाहिए? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी 500 करोड़ रुपीस। जानेगा हाल ही में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कहा है कि जो न्यू अम्ब्रेला एंटिटी नेटवर्क है NUE, इसे अब हम अब इसे अभी हम होल्ड पर रखें, यानी कि अब इस पर कोई प्रोग्रेस या फिर कोई डिसीजन आरबीआई द्वारा नहीं लिया जा रहा है। आपको बता दें ये national payments corporation of India जो है ना NPCI, इसी की तरह एंटिटी होने वाली है। NPCI का जो वर्कलोड है उसको थोड़ा कम किया जाएगा। तो अब तक इस ये, ये जो NUE नेटवर्क है इसके लिए फेसबुक, गूगल, अमेजॉन, फ्लिपकार्ट और कंपनीज ने भी अप्लाई किया था, लेकिन RBI के एक्सपेक्टेशन के हिसाब पर कोई भी खरा नहीं उतरा है। अब जानते हैं कि न्यू अम्ब्रेला एंटिटी आखिर होता क्या है। आपको बता दें RBI ने इसका स्वरूप तैयार किया है और ये जो है जो रिटेल स्पेस है एक नया पेमेंट सिस्टम की तरह ये कार्य करेगा, जैसे ATMs में white label, POS, Aadhaar based payments and remittance services, उसके लिए तैयार किया जा रहा है। तो क्या है ये एक तरह का जो न्यू पेमेंट सिस्टम है उसको मैनेज करेगा, उसको सेटअप करेगा। आपको बता दें ये कंपनीज एक्ट 2013 के तहत इनकॉर्पोरेट एंटिटी होगी और ये फॉर प्रॉफिट और सेक्शन 8 कंपनी भी हो सकती है। फिलहाल आप जानते हैं कि जो अम्ब्रेला एंटिटी है रिटेल पेमेंट सिस्टम के लिए भारत में वो NPCI है, जो कि एक नॉन प्रॉफिट एंटिटी है। अगर हम बात करते हैं इसी की NUE की, तो ये जो कंपनी है ये एक कंपनी होगी जो कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा ऑथराइज्ड होगी under section 4 of the payment and settlement systems act 2007। Minimum paid up capital इसकी 500 करोड़ रुपए होनी चाहिए। ये आ रही है आपको बात समझ में? और इसमें कम से कम 3 इयर्स ऑफ एक्सपीरियंस होना चाहिए पेमेंट इकोसिस्टम में।
No single promoter, promoter group shall have more than 40% investment in the capital of the NUE. जो एनयूई कैपिटल है उसमें 40% से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं होनी चाहिए सिंगल प्रमोटर की या फिर प्रमोटर ग्रुप्स की। साथ ही इसमें ये बताया कि जब आप एप्लीकेशन दे रहे हैं एनयूई के लिए तो जो प्रमोटर्स हैं उनके पास 10% से कम या 50 करोड़ रुपए उनके पास होनी चाहिए, उसका कंट्रीब्यूशन उनका होना चाहिए जब एप्लीकेशन दे रहे हैं। साथ ही बताया है कि प्रमोटर्स जो हैं वो मिनिमम 25% अपना जो शेयर होल्डिंग है उसे डाइल्यूट कर देंगे 5 साल के बाद, जब ये एनयूई सेटअप हो जाए उसके 5 साल के बाद। और जो मिनिमम नेट वर्थ है ये 300 करोड़ रुपए हमेशा है होनी चाहिए एनयूई के पास। Small Industries Development Bank of India will partner with the Association of Micro Finance Institutions of India to support women entrepreneurs in which state? भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक किस राज्य में महिला उद्यमियों का समर्थन करने के लिए Association of Micro Finance Institutions of India के साथ भागीदारी करेगा? सही answer option D West Bengal है। तो जानिएगा Small Industries Development Bank of India ये Association of Micro Finance Institutions of India के साथ पार्टनरशिप करेगा, जिसके तहत जो वेस्ट बंगाल के बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनमें विमेन एंटरप्रेन्योर्स जो हैं उनको सपोर्ट किया जाएगा। तो उनको एक मार्केट प्रोवाइड कराया जाएगा और क्रेडिट फैसिलिटीज़ भी दी जाएगी। सिडबी के बारे में तो आप जानते हैं, हेडक्वार्टर्स लखनऊ है। स्थापना 2 अप्रैल 1990 को हुई थी। चेयरमैन एंड एमडी है Siva Subramaniam Raman. Sultan Ahmed Al Jaber has been named as president of the COP28. Which country will host this conference later this year? Sultan Ahmed Al Jaber को COP28 के अध्यक्ष के रूप में नामित किया गया है। कौन सा देश इस वर्ष के अंत में इस सम्मेलन की मेजबानी करेगा? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए यूएई, संयुक्त अरब अमीरात। तो जानिएगा सुल्तान अहमद अल अबेर अल जबेर कौन है ये? ये Abu Dhabi National Oil Company ADNOC के चीफ एग्जीक्यूटिव हैं। तो इन्हें COP28 climate conference का प्रेसिडेंट बनाया गया है। तो ये कॉन्फ्रेंस COP28 कौन होस्ट कर रहा है? यूनाइटेड अरब अमीरात, दुबई में, इस साल के अंत में। तो यूएई के बारे में आप सभी जानते हैं, एक ओपेक सदस्य है, मेजर ऑयल प्रोड्यूसिंग नेशन है, और ये अपने इस अरब रीजन में सेकंड कंट्री होगा जो कि इस सीओपी को ऑर्गेनाइज कर रहा है। इससे पहले इजिप्ट कर चुका है लास्ट ईयर हमने देखा 2022 में, और ये जो COP28 होगी अब ये 30 नवंबर से 12 दिसंबर 2023 के बीच होगी। आपको बता दें यूएई जो कि फर्स्ट कंट्री अरब रीजन में जिसने 2015 पेरिस एग्रीमेंट को रेटिफाई किया है, इसने अभी कमिटमेंट किया है कि हम 2050 तक नेट जीरो एमिशन अचीव करेंगे। आपको जानना चाहिए first UN climate change conference यानी कि कॉन्फ्रेंस यानी कि कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज COP, COP की फुल फॉर्म होती है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज। तो ये जो पहली हुई थी एडिशन ये 1995 में बर्लिन जर्मनी में हुआ था।
Union Minister for Labour and Employment Bhupendra Yadav inaugurated Regional Office of Employees Provident Fund Organisation at Alwar. केंद्रीय श्रम और रोजगार मंत्री भूपेंद्र यादव ने अलवर में कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के क्षेत्रीय कार्यालय का उद्घाटन किया है। सही आंसर ऑप्शन ए होता है। तो देखिए, Union Minister for Labour and Employment, Forest, Environment and Climate Change Bhupendra Yadav, इन्होंने ईपीएफओ यानी कि एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन, इसका जो रीजनल ऑफिस है उसे इनॉग्रेट किया है अलवर राजस्थान में। आपको भी जानना चाहिए, सेंट्रल प्रोविडेंट फंड कमिश्नर है, इनका नाम नीलम स्वामी राव है। REC signed MOU with which state government for multiple projects worth rupees 98,853। REC ने किस राज्य सरकार के साथ अट्ठानवे हज़ार आठ सौ तिरपन रुपये की कई परियोजनाओं के लिए समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? सही आंसर ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश है। तो जानेगा महारत्न सीपीएसयू है, सेंट्रल पब्लिक सेक्टर यूनिट है आरईसी। तो इसने एक नॉन बाइंडिंग एमओयू साइन किए हैं उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट के साथ, जिसके तहत जो उत्तर प्रदेश सरकार के वेरियस प्रोजेक्ट्स हैं अट्ठानवे हज़ार आठ सौ तिरपन रुपीज़ के, तो उन प्रोजेक्ट्स को फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड कराएगा आरईसी। ठीक है, तो यूपी ग्लोबल इन्वेस्टर समिट्स की जो आजकल मीटिंग्स चल रही हैं उनके तहत ये एमओयू साइन किए गए हैं। साथ ही MP global investor summit 2023 Indore के दौरान आरईसी ने एमपी पावर मैनेजमेंट कंपनी के साथ भी नॉन बाइंडिंग एमओयू साइन किए हैं, जिसमें पंद्रह हज़ार छियासी करोड़ रुपए की फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड कराएगा। किस लिए? For upcoming Sarani and Amarkantak thermal power projects. REC की अगर हम बात करें, पहले से रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉर्पोरेशन के नाम से जाना जाता था, ये पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन की सब्सिडरी है under union power ministry. Which has become the first state to implement a policy to control blindness. अंधेपन को नियंत्रित करने के लिए नीति लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा बन गया है? सही आंसर ऑप्शन सी राजस्थान है। तो जानेगा राजस्थान फर्स्ट स्टेट बन गया है जिसने ब्लाइंडनेस, जो ब्लाइंडनेस होती है ना उसको कंट्रोल करने के लिए पॉलिसी बनाई है। तो ऑब्जेक्टिव क्या रहेगा? राइट टू साइट इंश्योर करना, यानी कि सभी देख पाएँ, थोड़ा बहुत भी देख पाएँ, तो इस राइट को इंश्योर करना। तो आपको जानना चाहिए इस स्टेट में ये मैसिव ड्राइव चलने वाली है जिसमें ब्लाइंड ब्लाइंडनेस का जो रेट है उसको रिड्यूस किया जाएगा। तो इसमें बताया गया है जो प्रेवलेंस रेट है ब्लाइंडनेस का राज्य में वह 1.1% है 2020 में, और इसे 0.3% लाया जाएगा। राजस्थान के बारे में जानते हैं, गवर्नर कलराज मिश्र हैं, कैपिटल जयपुर है, चीफ मिनिस्टर अशोक गहलोत हैं।
ISC and which company have developed models that can speed up screening of antimicrobials? ISC और किस कंपनी ने ऐसे मॉडल विकसित किए हैं जो रोगाणुरोधी की स्क्रीनिंग को तेज कर सकते हैं? सही आंसर ऑप्शन बी यूनिलीवर। तो देखिए इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस ने कहा है कि हम हमारी रिसर्चर्स ने और यूनिलीवर इन्होंने मिलकर बैक्टीरिया सेल वॉल्स के कुछ ऐसे कंप्यूटेशनल मॉडल्स डेवलप किए हैं जिनके तहत जो एंटी माइक्रोबियल्स हैं उनकी स्क्रीनिंग काफ़ी फास्टली हो जाती है। एंटी माइक्रोबियल्स के बारे में आपको जानना चाहिए, मॉलिक्यूल्स होते हैं जो कि डिजीज़ कॉजिंग बैक्टीरिया को किल करते हैं। यूनिवर्सल के बारे में आप जानते हैं, British multinational consumer goods company, headquarters London England में है। Which state government has notified extension of 100% road tax exemption for electric vehicles till 2025? किस राज्य सरकार ने 2025 तक इलेक्ट्रिक वाहनों के लिए 100% सड़क कर छूट के विस्तार को अधिसूचित किया है? सही आंसर ऑप्शन सी तमिलनाडु है। तो देखिएगा तमिलनाडु गवर्नमेंट ने ऑर्डर नोटिफाई किया है जिसमें कहा है कि जो भी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हैं उनको 100% मोटर व्हीकल टैक्स एग्जाम्पशन दिया जा रहा है। तो ये जो एग्जाम्पशन है ये उन्हीं बैटरी ऑपरेटेड व्हीकल्स को ये दिया जाएगा जो 1 जनवरी 2023 से 31 दिसंबर 2025 तक का जिनका रजिस्ट्रेशन है। आपको बता दें इससे पहले भी 100% रोड टैक्स एग्जाम्पशन पीरियड चलता आ रहा है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के लिए राज्य में, ये 31 दिसंबर 2022 को खत्म हो गया था, तो फिर से रिन्यू किया है। तमिलनाडु की बात करते हैं तो गवर्नर आर एन रवि है, कैपिटल चेन्नई है, चीफ मिनिस्टर एम के स्टालिन है। Kamdhenu Group has roped in which firm to finalize equity partner for 2000 crore rupees infusion in paints business. Kamdhenu समूह ने पेंट कारोबार में 200 करोड़ रुपए के निवेश के लिए किस फर्म के साथ इक्विटी पार्टनर को अंतिम रूप दिया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ई है ई वाई। तो जानिएगा गुरुग्राम बेस्ड कामधेनु ग्रुप, इन्होंने कंसल्टिंग फर्म ई वाई यानी कि अर्न्स्ट एंड यंग, इनको रोप्ड इन किया है ताकि इन्वेस्टर्स को लाया जा सके, 200 करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट इस कंपनी में हो सके, तो ई वाई इसकी सहायता करेगा। ई वाई की बात करें, हेडक्वार्टर्स लंदन इंग्लैंड में पूछ लिया जाता है हेडक्वार्टर्स, और डेलॉइट, के पी एम जी और प्राइस वाटर हाउस कूपर्स पी डब्ल्यू सी के साथ मिलकर ये जो चारों फर्म हैं ये बिग फोर अकाउंटिंग फर्म्स में शामिल हैं। Which company announced signing an MOU with Norway's H2 Carrier AS to develop floating green ammonia project? किस कंपनी ने फ्लोटिंग ग्रीन एमोनिया परियोजना को विकसित करने के लिए नॉर्वे के H2 कैरियर AS के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर करने की घोषणा की है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है एल एन टी।
तो देखिए लार्सन एंड टुब्रो लिमिटेड, इन्होंने एमओयू साइन किया है नॉर्वे की S two carrier A S के साथ। किस लिए? To develop floating green ammonia project, floating green ammonia project develop करने के लिए, ताकि ग्लोबल इकोनॉमी को डीकार्बोनाइज किया जा सके। तो एल एन टी क्या होगा? ये जो नॉर्वे की company S two carrier A S, इसके साथ कंस्ट्रक्शन पार्टनर होगा, ये बना कर देगा ये पूरा पूरा जो पूरा सेटअप है। Which cricketer slammed the fastest one day international 150 runs in India? किस क्रिकेटर ने भारत में सबसे तेज एक दिवसीय 150 रन बनाए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन है विराट कोहली। तो जानेगा भारत ने श्रीलंका को हरा दिया है तीसरे वनडे इंटरनेशनल में तिरुवनंतपुरम केरल में 317 रन से, और ये भारत की रन के हिसाब से बिगेस्ट एवर विक्ट्री रही है वन इंटरनेशनल क्रिकेट के इतिहास में। इसी के साथ भारत ने श्रीलंका को 3-0 से वाइट वॉश कर दिया है। अब बात करते हैं विराट कोहली की। इन्होंने 110 बॉलों पर 166 रन मारे हैं श्रीलंका के खिलाफ खेलते हुए थर्ड वनडे इंटरनेशनल में, और ये इनका highest one day international score है भारतीय ज़मीन पर। कोहली के नाम अब मोस्ट ओडीआई हंड्रेड्स भी हो गए हैं होम पर, घरेलू मैदानों पर 21 हो गए हैं। और आपको बता दें फास्टेस्ट ओडीआई सेंचुरी इन्होंने मारी है, और सबसे ज़्यादा सेंचुरी किसी एक कंट्री के खिलाफ भी इनकी है, श्रीलंका के खिलाफ 10 है। अच्छा, फास्टेस्ट 150 रन्स इन्होंने स्कोर किए हैं, केवल 106 बॉल्स इन्होंने यूज़ की। इससे पहले ये जो रिकॉर्ड था ये ऑस्ट्रेलिया के जॉर्ज बेली के पास था, उन्होंने 109 डिलीवरीज ली थी। Player of the match Virat Kohli रहे, player of the series Virat Kohli रहे। ये पूछ लिया जाता है कि हाल ही में जो श्रृंखला हुई थी उसमें प्लेयर ऑफ सीरीज कौन थे, या फिर आ, हाँ प्लेयर ऑफ सीरीज ही पूछते हैं कि कौन थे। प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के आंसर अब हम देखने वाले हैं। Which city is known as steel city in Odisha? Rourkela. Singer Lisa Marie Presley, who died recently, belongs to which country? US. Which group sold Paytm stake worth 125 million US dollar via block deal? Alibaba Group. In which category did the song Naatu Naatu win the award at the 80th Golden Globe Awards? Best, Best Original Song. Aspirational Block Program will initially cover 500 districts across 31 states and union territories. तो किसी भी एस्पिरेंट्स ने इसका सही जवाब नहीं दिया है, ठीक है, तो इसको नोट कर लीजिएगा। Which tennis star has now become, ये एस्पिरेशनल ब्लॉक प्रोग्राम है A B P. Which tennis star has now become a new team owner in the world's first all electric race boat championship? Rafael Nadal. Nayanmoni Saikia, who has been awarded the Arjuna Award this year, is associated with which of the following sports? Answer is lawn ball. The Union Cabinet approved an outlay of 2600 crore rupees to promote payments using RuPay cards and the UPI. What is the full form of UPI? Answer is Unified Payments Interface. चलिए आज के असाइनमेंट क्वेश्चन देख लेते हैं। Which company CEO Arjun Mohan has quit?
Union Minister Jitendra Singh launched Geospatial Hackathon in which city? Tamil Nadu CM launched which platform for global Tamil investors to invest in states startups? Santokh Singh Chaudhary, who passed away recently, was a member of parliament from. As per the 2011 census, minorities make up what percentage of country's population? Which article of the Indian Constitution mandates that a law declared by the Supreme Court is binding on all courts, even the Supreme Court? Which foundation day of CSIR National Institute of Science, Communication and Policy Research was celebrated on 13 January 2023? तो इन सात क्वेश्चंस के आंसर कमेंट बॉक्स में आप दीजिएगा। यदि एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो भी आप हमें बता सकते हैं। साथ ही Current Affairs Funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों, और हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.